जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. इस वीडियो में हम करेंगे रीजनिंग के टॉप क्वेश्चंस जो सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। आप कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम देंगे तो आपके पेपर में ये प्रश्न हमेशा देखने को मिलेंगे। रीजनिंग में कुछ सेट पैटर्न के प्रश्न होते हैं जो बार-बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। उन प्रश्नों को आज हम करेंगे। इन सभी प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए इस वीडियो में इजी ट्रिक को हम डिस्कस करेंगे, जिसकी सहायता से इन सभी प्रश्नों को बिना पेन उठाए सॉल्व कर पाएंगे। तो आइए करते हैं रीजनिंग के टॉप फाइव क्वेश्चन में फर्स्ट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इस टाइप के प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं। इस प्रकार के प्रश्न रीजनिंग और मैथ दोनों सेक्शन में पूछे जाते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो पढ़ते हैं। एक चींटी तीन मीटर चलती है, फिर चार मीटर ऊंचे वृक्ष पर चढ़ती है, अपने मूल स्थान से वह कितनी दूरी पर है। इसके दो टाइप के प्रश्न होते हैं। तो पहले टाइप का कौन सा बनता है, ये वाला जो क्वेश्चन है इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। आप समझने की कोशिश करें। क्वेश्चन में कहा है एक चींटी तीन मीटर चलती है, यानी मान लेते हैं चींटी इस पॉइंट से, चींटी इस पॉइंट से चलती है, ये हो गया तीन मीटर, ओके, चली है, और फिर चार मीटर ऊंचे वृक्ष पर चढ़ती है, ये हो गया चार मीटर। ये वृक्ष मान लेंगे चार मीटर ऊंचा। अब पूछा है अपने मूल स्थान से वह कितनी दूरी पर है, तो मूल स्थान यानी कि ये वाला है, यहाँ से चलना स्टार्ट किया है और यहाँ पे पहुँचती है, तो कितनी दूर है वो यहाँ से यहाँ तक। तो ये ज़्यादातर स्टूडेंट क्या करते हैं, प्लस कर देते हैं कि तीन प्लस फोर इक्वल टू हो गया सेवन। तीन मीटर चली इधर और चार मीटर चली इधर, अब ये हो गया सेवन। तो ऑप्शन में आंसर देखते हैं और टिक कर देते हैं और गलत हो जाता है। ऐसा ये प्रश्न नहीं पूछा है, इसको गलत कहेंगे, ठीक है। प्रश्न अगर होता कुल कितनी दूरी चली, तब इसका आंसर होता सेवन मीटर। पहले टाइप का ये प्रश्न बनता है कुल कितनी दूरी चली। इतना आसान क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है पेपर में। इसमें पूछा है वह मूल स्थान से कितनी दूरी पर है, यानी कि ये वाली दूरी, ये वाली दूरी यहाँ से यहाँ तक हमको पूछा है। ये हमारा क्वेश्चन है, ओके, कि मूल स्थान से वो कितनी दूर चली। मैंने रेखा खींची है ये वाली, ओके, दूरी पूछ रहा है यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है, ये चीज़ पूछता है। तो जब ये चींटी पेड़ पर चढ़ी है तो यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बनता है। कहने का मतलब है ये चार लंब है और ये तीन आधार है, और 90 डिग्री के सामने वाला ये जो एंगल है ये है कर्ण। तो कर्ण क्या होता है, कर्ण की वैल्यू कैसे फाइंड करते हैं, कर्ण होता है हमारा कर्ण इक्वल टू आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर और इस पे रूट, यानी कि three square plus four square, ये होता है नाइन, ये होता है सोलह, और इन दोनों को प्लस करेंगे तो पच्चीस। ओके, तो ये दूरी हमारी कितनी हो जाएगी, पाँच मीटर, ये पाँच मीटर आएगा। ओके, तो ऑप्शन ए, ऑप्शन ए हमारा करेक्ट आंसर होगा, यानी कि नाइन प्लस सोलह ये पच्चीस हुआ, ठीक है। और फिर चार मीटर ऊंचे वृक्ष पर ये तीन मीटर चलती है और फिर चार मीटर ऊंचे वृक्ष पर चढ़ती है, तो ये दूरी पूछ रहा है। ये तीन ये चार, तो चार का स्क्वायर सोलह, तीन का स्क्वायर नाइन, सोलह प्लस नाइन पच्चीस, इसको अंडर रूट में रखेंगे, अंडर रूट पच्चीस का वैल्यू होता है पाँच, तो ये कर्ण आ जाएगा पाँच, यानी कि ये दूरी यहाँ से लेके यहाँ तक ये पाँच मीटर होगी, यानी कि चींटी मूल स्थान से पाँच मीटर की दूरी पर है। तो ऑप्शन ए हमारा आंसर होगा। इस टाइप के प्रश्न हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन आपका सीरीज से है, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और पूछा गया है, नीचे दी गई श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या होगी। यहाँ पे ये क्वेश्चन मार्क दिया है, यहाँ पर पूछा है कौन सी संख्या आएगी। तो सीरीज से रिलेटेड कभी भी आपके एग्जाम में प्रश्न आए तो क्या करेंगे, सीरीज़ को देखना है, सीरीज़ कैसे आगे चलती है। तो देखते हैं ये सीरीज़ कैसे चल रही है। तीन पाँच छः बारह बारह क्वेश्चन मार्क चौबीस छब्बीस, फिर उसके बाद क्वेश्चन मार्क चौबीस छब्बीस, यानी कहने का मतलब है अगर हम डिफरेंस देखें तो तीन और पाँच का डिफरेंस है दो, पाँच और छः का डिफरेंस है एक, बारह और छः का डिफरेंस है छः, बारह बारह का डिफरेंस है ज़ीरो, फिर क्वेश्चन मार्क, फिर छब्बीस में से चौबीस को माइनस करें तो हमें मिलता है दो, यानी कि अभी आप में नज़र नहीं आ रहा है। देखो तीन का दो, छः और पाँच का एक, बारह और छः का छः, बारह बारह का ज़ीरो, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है और इन दोनों का डिफरेंस है दो, यानी कि अभी हमें पता नहीं चल रहा है कि ये सीरीज़ किस प्रकार की है, कैसे आगे बढ़ रही है या घट रही है। यहाँ पे देखेंगे तो दो एक छः, ये हो गया ज़ीरो, ऐसे कोई कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। जब इस टाइप की सीरीज़ आपके सामने आ जाए और कुछ भी समझ में ना आए तब हम एक एक संख्या को छोड़ के सीरीज़ को सॉल्व करते हैं। कहने का मतलब है तीन के बाद हम पाँच को छोड़ देंगे, देखो इस तरह से पहले डिलीट कर दूँ ताकि थोड़ा क्लीन हो जाए। हम्म। कहने का मतलब है तीन के बाद अब हम पाँच को छोड़ देंगे, छः के बाद बारह को, ये छः, तीन के बाद पाँच को छोड़ा, अब छः के बाद बारह को छोड़ दो, ठीक है, बारह के बाद फिर क्वेश्चन मार्क को छोड़ दो। तो इस तरह से बारह, ये वाला बारह लेंगे, फिर बारह के बाद क्वेश्चन मार्क छोड़ देंगे, चौबीस यानी कहने का मतलब है तीन गुणा दो, तीन गुणा दो कितना होता है छः, और फिर छः गुणा दो यानी कि कितना होता है बारह, और फिर बारह गुणा दो कितना होता है चौबीस, यानी कि मल्टीप्लाई दो हो रहा है, ये देखो है ना, मल्टीप्लाई दो हो रहा है। अब जो नंबर बीच में बचे हैं उसे लेकर चलेंगे। पाँच के बाद बारह यहाँ पे प्लस हो रहा है, पाँच प्लस सात होता है बारह, यानी कि पाँच में सात जोड़ने पर बारह मिलता है। बारह के बाद क्वेश्चन मार्क, ओके, इसमें भी सात अगर हम प्लस कर दें तो यहाँ पे आएगा उन्नीस। पाँच प्लस सात होता है बारह, और यदि यहाँ पे हम बारह में बारह प्लस सात कर दें तो हमें मिलेगा उन्नीस, है ना। बारह प्लस सात कर दें तो यहाँ पे उन्नीस आना चाहिए। उन्नीस के बाद सेवन प्लस कर दें तो छब्बीस आ जाएगा। उन्नीस के बाद फिर हम उन्नीस प्लस सेवन कर दें तो हमें मिलेगा छब्बीस, जो यहाँ पे दिया हुआ है। तो क्वेश्चन मार्क में संख्या आएगी हमारी उन्नीस, तो ऑप्शन ए, ऑप्शन ए हमारा होगा करेक्ट आंसर। तो इस तरह से सीरीज़ वाले क्वेश्चन को आप सॉल्व कर सकते हैं। एक बार रिवाइज कर लेते हैं। तो पहले मैं इसे डिलीट कर देती हूँ ताकि क्लीन हो जाए, है ना, आपको समझ में भी आए कि क्या किया है हमने। रिवाइज कर लेते हैं। जब सीरीज़ ना समझ में आए तो एक एक संख्या को छोड़ के सॉल्व करते हैं, तब सीरीज़ समझ में आ जाती है। अब करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री। तो क्वेश्चन बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इसमें हमने क्या किया, एक एक नंबर को छोड़कर यहाँ पर हमने सॉल्व किया। तो यहाँ पर मल्टीप्लाई हो रहा था तीन गुणा दो, है ना, और यहाँ पर छः गुणा दो, और यहाँ पर बारह गुणा दो, और ऊपर हो रहा था प्लस, कैसे, फाइव प्लस सेवन बारह, बारह प्लस सेवन हो जाएगा नाइनटीन, जो कि हमारा आंसर है, ओके। और नाइनटीन प्लस सेवन हो जाएगा छब्बीस, ओके। तो जब एक बार रिवाइज कर लेते हैं, जब सीरीज़ ना समझ में आए तो एक एक संख्या को छोड़ के, एक एक संख्या को छोड़ के सॉल्व करते हैं, तब सीरीज़ समझ में आ जाती है। अब करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री।
ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नीचे दिए गए प्रश्न का वेन आरेख बनाएं। वेन डायग्राम बनाना है जिसका घोड़ा, बंदर और बाघ वेन डायग्राम से रिलेटेड कभी भी आपके पेपर में प्रश्न आएगा तो क्या करना है, वेन डायग्राम से रिलेटेड जो शब्द दिए जाते हैं यानी किसके बीच आपको वेन डायग्राम बनाना होता है। जैसे यहाँ घोड़ा, बंदर, बाघ दिया है, इसके बीच में देखना है कि संबंध कैसा है, ये एक दूसरे से कैसे संबंधित हैं, ये चीज़ पता लगानी है। तो इसका आंसर आपको मिलेगा। तो घोड़ा क्या होता है, बंदर क्या होता है, बाघ क्या होता है, इसमें ज़्यादातर स्टूडेंट बड़ा छोटा सोचने लगते हैं। घोड़ा बड़ा होता है ऐसे, जैसे ये वाला ऑप्शन है, घोड़ा बड़ा होता है तो सबसे बड़ा बना देंगे, उसके अंदर बाघ को कर देते हैं, उसके अंदर फिर बंदर को कर देते हैं, ऐसे वेन डायग्राम बनाते हैं। नहीं, ये आपको बड़ा छोटा नहीं पूछ रहा है, वेन आरेख पूछ रहा है, यानी कि वेन डायग्राम पूछ रहा है, इसके बीच संबंध पूछ रहा है। ये गलत है, ऐसे नहीं करना है। जैसे मैंने बताया ना आपको कि ये बड़ा, इसके अंदर फिर छोटा और इसके अंदर फिर छोटा, यानी कि ये घोड़ा, ये बाघ और ये बंदर, नहीं, ये गलत है। ओके, इस तरह से ये नहीं होगा, ऐसे नहीं करना है। देखिए ये घोड़ा क्या होता है, बंदर क्या होता है, बाघ क्या होता है। घोड़ा, बंदर, बाघ ये तीनों जानवर होते हैं और ये सब अलग-अलग होते हैं, इनमें किसी प्रकार का रिलेशन नहीं होता है, कोई संबंध नहीं होता है। यहाँ से सर्कल से प्रदर्शित करना है। एक घोड़े का सर्कल हो जाएगा, ये घोड़े का सर्कल, एक बंदर का सर्कल हो जाएगा और एक बाघ का सर्कल हो जाएगा, यानी अलग-अलग इसका सर्कल होगा। तो ऑप्शन बी हमारा आंसर होगा, यानी इन तीनों के बीच कोई संबंध नहीं होता है, ये सब अलग-अलग जानवर हैं। तो इस क्वेश्चन का वेन डायग्राम ऑप्शन बी में दिया है, ऐसे बनेगा। अब करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। क्वेश्चन देखकर आपको बहुत बड़ा लग रहा होगा, बड़ा क्वेश्चन देख के क्वेश्चन को छोड़ा नहीं जा सकता, उसे सॉल्व करने की कोशिश की जाती है। इस तरह के क्वेश्चन बहुत आसान होते हैं। तो क्वेश्चन पढ़ते हैं। नीचे दी गई श्रृंखला में अगली संख्या क्या होगी? क्वेश्चन यानी कि ये श्रृंखला दी गई है और हमें पूछा है, यहाँ क्वेश्चन मार्क है, ये क्वेश्चन मार्क है, यहाँ पे कौन सी संख्या आएगी। इसके लिए सीरीज़ की संख्या को ध्यान से देखेंगे, सीरीज कैसे आगे चल रही है। पहला नंबर है five eight nine six five four two three seven, दूसरा नंबर है eight nine six five four two three सेवन। तीसरा नंबर है eight nine six five four two three और उसके बाद है nine six five four two three और उसके बाद है क्वेश्चन मार्क, ये दिया है। तो इसमें आप थोड़ा सा ध्यान लगाएंगे तो आपको क्वेश्चन समझ में आएगा। तो पहली संख्या में आगे वाला फाइव क्रॉस कर दिया है, दूसरी संख्या में पाँच को नहीं लिखा है, आठ से स्टार्ट किया है और आगे तक लिखा है। ओके, ये फाइव काट दिया और आगे तक पूरा नंबर लिखा है। अगले नंबर में ये सात पीछे वाला क्रॉस कर दिया है, बाकी सभी नंबर यहाँ पे लिखे हैं। यानी कि पहले वाले में पहली संख्या को हटा दिया, दूसरे वाले में लास्ट वाले नंबर को हटा दिया। एक बार दोबारा समझते हैं, इसको पहले यहाँ से डिलीट कर देती हूँ। हाँ, पहले वाले में क्या किया, पहले वाले में पाँच को कट कर दिया और पूरा लिख दिया यहाँ पर। ओके, फिर इसमें सात को हटा दिया, फिर चौथे वाले में आठ को हटा दिया और पूरा लिख दिया यहाँ पर। ओके, फिर चौथे वाले में आठ को हटा दिया है, यहाँ पे आठ को हटा दिया है और पूरा लिख दिया है। ये देखो आठ को हटाया, ये पूरा लिख दिया। इसके बाद लास्ट वाले में जहाँ क्वेश्चन मार्क है यहाँ पे क्या होगा आपको बताना है, समझने की कोशिश करो। फिर से समझते हैं, यहाँ पे पाँच काट दिया है, दूसरे वाले में सात काट दिया है, फिर पूरा लिख दिया है, फिर आठ को काट दिया है, बाकी के जो यहाँ पे लिख दिए हैं बचे हुए नंबर। अब इसमें हम तीन को काट देंगे यहाँ पर, है ना। एक बार आगे वाले को काटना है, फिर पीछे वाले को काटना है, फिर आगे वाले को काटना है, फिर पीछे वाले को काटना है। अब जो बचा हुआ है वो है हमारा आंसर, यानी कि nine six five four two, nine six five four two, ये है हमारा आंसर। ओके, तो इस टाइप के प्रश्नों को इस तरह से किया जाता है। एक बार फिर से समझ लेते हैं, इजी सम है। पाँच काटा है, फिर पूरा नंबर लिख दिया है, फिर सात को काटा है, बाकी संख्या हमने लिख दी है। इसमें आठ को काटा लिख दिया, फिर अगले में तीन को काटेंगे और बचे हुए नंबर को लिख देंगे, तो ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं नेक्स्ट पेज पर। ये कैलेंडर से पूछा गया क्वेश्चन है और मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन रेलवे एग्जाम में पूछा जा चुका है। यदि 30 जनवरी 2013 को गुरुवार रहा हो तो 2 मार्च 2013 को कौन सा दिन था, ये चीज़ पूछ रहा है। तो इस टाइप के प्रश्न को कैसे सॉल्व करें अगर इस प्रकार का प्रश्न आए तो देखिए 30 जनवरी 2013 से दो मार्च 2013 तक हम दिन निकालेंगे। जितने भी दिन होंगे ये चीज़ इनके बीच के दिन निकालेंगे। तीस जनवरी यानी कि जनवरी टोटल कितने दिन का होता है? इकतीस दिन का होता है। और तीस दिन बीत गए, बचे कितने दिन? एक बचा। ओके, फरवरी अट्ठाईस दिन का, अट्ठाईस या उनतीस दिन का होता है। लीप ईयर का फरवरी महीना उनतीस दिन का होता है। और लीप ईयर कैसे निकालते हैं? जो वर्ष होता है, जैसे यहाँ पे 2013 है, अगर इसमें चार से पूरा पूरा भाग हो जाएगा तो ये लीप ईयर है। जैसे 2012, ये पूरा पूरा चार से भाग होगा तो ये लीप ईयर होगा। 2020, 2012, 2016 ये सब लीप ईयर होंगे। इसमें चार से पूरा पूरा भाग हो जाता है। इस फरवरी महीने में उनतीस दिन का होता है। ओके, जो ईयर लीप ईयर होता है उसमें उनतीस दिन का फरवरी का महीना होता है, लेकिन 2013 लीप ईयर नहीं है क्योंकि इसमें चार से भाग करेंगे तो शेष बचेगा। ओके, तो इसमें फरवरी महीना 28 दिन का होगा, तो फरवरी में बचे 28 दिन। ओके, और पूछा है दो मार्च को फरवरी के बाद आएगा मार्च, दो मार्च यानी दो मार्च के दो दिन, तो वो भी यहाँ पर हम प्लस कर देंगे। अब इसको प्लस करते हैं तो ये हो जाएगा हमारा, एक मिनट इसको ठीक कर देती हूँ, ज़रा गंदा सा हो गया ये, है ना, इसको दो लिखेंगे यहाँ पर। हाँ, तो ये हो गए हमारे टोटल थर्टी वन डेज, इकतीस दिन हो गए। अब क्या करेंगे, इसके बीच के दिन कितने आ गए, इकतीस आ गए। अब इकतीस को सात से भाग करेंगे, इकतीस को सात से सात चौक अट्ठाईस, यहाँ पे शेष बचा तीन। ओके, इकतीस दिन आ गए। अब इस इकतीस को सात से भाग करेंगे क्योंकि सप्ताह में सात दिन होते हैं, प्रत्येक सप्ताह प्रत्येक सप्ताह के बाद वही दिन रिपीट होने लगते हैं, इसलिए सात से भाग करते हैं। इकतीस को सात से भाग करेंगे तो क्या होगा, तीन शेष बचेगा। तीन, ये जो तीन दिन बचा इसे गुरुवार में प्लस कर देंगे, एक दिन जोड़ेंगे तो शुक्रवार, दूसरा दिन जोड़ेंगे तो शनिवार और तीसरा दिन जोड़ेंगे तो रविवार यानी कि संडे। ओके, एक दिन जोड़ेंगे तो शुक्रवार, दो दिन जोड़ेंगे तो शनिवार, तीन दिन जोड़ेंगे तो रविवार यानी कि संडे। ऑप्शन डी में दिया है रविवार, जो कि होगा हमारा आंसर। इस टाइप के प्रश्न हमेशा पेपर में पूछे जाते हैं, तो आप अच्छे से प्रैक्टिस करें, ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस इनके बीच के दिन हमें फाइंड करने होते हैं। टोटल कितने दिन हैं, जैसे इसमें जनवरी में, सॉरी हाँ जनवरी में एक दिन बचा, फरवरी के अट्ठाईस दिन बचे, मार्च के दो दिन। ओके, तो पूछा है कि दो दिन इसको प्लस कर देंगे, इन सबको प्लस कर देंगे, बस इकतीस होगा। अब सात से भाग करेंगे तो शेष बचेगा तीन। वही हम गुरुवार में, जो यहाँ पे गुरुवार की बात हुई है तो गुरुवार में हम जोड़ देंगे। ओके, गुरुवार में तीन दिन जोड़ेंगे तो हो जाएगा रविवार। अगर शेष में कुछ नहीं बचता, जीरो बचे, तो यानी कि गुरुवार ही रहेगा। और अगर एक दिन या दो दिन बचे, जितने दिन बचे हों उसमें प्लस कर देना है गुरुवार में, यानी कि जो दिन जो यहाँ पे दिया है ना उसी दिन में हमें प्लस कर देना है। तो यहाँ तीन दिन जोड़ेंगे तो रविवार इसका आंसर होगा। तो मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।